कर्म बड़ा या भाग्य, वक्त से बदलकर जो नसीब बदल दे, इंसान वही जो अपनी तकदीर बदल दे। कल क्या होगा कभी ना सोचो, क्या पता कल वक्त खुद अपनी तस्वीर बदल दे। जी हाँ दोस्तों, आपका स्वागत है Chamatkari Totke में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ऐसी ही जानकारी। बहुत सारे युवा सोचते हैं कि बिना कुछ किए उन्हें वो सब कुछ मिल जाए जो वो चाहते हैं। इस पर लगातार बहस होती है कि भाग्य बड़ा है या कर्म। क्या कुंडली देखकर हम अपना कर्म करें या ग्रह की दशा देखकर ये फैसला लें कि हमें कौन सा कदम उठाना है। तो दोस्तों आइए जानते हैं इसी बारे में कि आखिर कर्म बड़ा होता है या फिर भाग्य। लेकिन उससे पहले सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को, जिससे कि आपको नए वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिलेंगे। जीवन में अगर आपको कुछ पाना है तो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। मंजिलें उन्हीं को मिलती हैं जो उसकी ओर कदम बढ़ाते हैं। महाभारत में जब अर्जुन ने कुरुक्षेत्र में युद्ध में अपने स्वजनों को अपने सामने खड़ा पाया तो उनका शरीर निस्तेज हो गया, हाथों से धनुष छूट गया, प्राणहीन मनुष्य के समान वो धरती पर गिर गए। तब भगवान कृष्ण ने उन्हें गीता के कर्म ज्ञान का उपदेश दिया। भगवान कृष्ण ने अर्जुन को कहा कि राज्य तुम्हारे भाग्य में है या नहीं ये तो बाद में, पहले तुम्हें युद्ध तो लड़ना पड़ेगा, तुम्हें अपना कर्म तो करना ही पड़ेगा, यानी कि स्वजनों के खिलाफ युद्ध तो लड़ना ही है। तुलसीदास जी ने भी श्री रामचरितमानस में लिखा है, कर्म प्रधान विश्व करी राखा, अर्थात युग तो कर्म का है। जी हाँ दोस्तों, इससे जुड़ी हुई एक कहानी आइए आपको दिखाते हैं। एक जंगल की दोनों तरफ अलग-अलग राजाओं का राज्य था। जंगल में एक महात्मा रहते थे। दोनों राजा उन्हें गुरु की तरह मानते थे। उसी जंगल के बीचों बीच एक नदी बहती थी। नदी को लेकर दोनों राज्य में अक्सर झगड़े होते। एक बार तो बात बिगड़ते बिगड़ते युद्ध तक आ पहुंची। कोई भी राजा सुलह को तैयार नहीं था। युद्ध तो निश्चित ही था। दोनों राजाओं ने महात्मा के पास जाकर आशीर्वाद लेने का निश्चय किया। पहला राजा जब आशीर्वाद लेने पहुंचा तो महात्मा ने उससे कहा, तुम्हारे भाग्य में जीत नहीं दिखती, आगे ईश्वर की मर्जी। ये सुनकर राजा पहले तो थोड़ा विचलित हुआ, फिर उसने सोचा कि अगर हारना ही है तो पूरी ताकत से लड़ेंगे और हार नहीं मानेंगे। अगर हार भी गए तो हार को दूसरों के लिए उदाहरण बना देंगे। जब दूसरा राजा आशीर्वाद लेने पहुंचा तो महात्मा ने कहा, भाग्य तेरे पक्ष में लगती है। राजा ये सुनकर खुशी से भर गया। वापस लौटा तो इतना निश्चिंत जैसे उसने युद्ध जीत लिया। युद्ध का दिन आया तो दोनों तरफ से बिगुल बजा। एक तरफ की सेना ये सोचकर लड़ रही थी कि चाहे किस्मत में हार हो पर हम हार नहीं मानेंगे, और दूसरी तरफ की सेना ये सोचकर लड़ रही थी कि जीतना तो हमें ही है, तो घबराना कैसा। लड़ते लड़ते दूसरे राजा के घोड़े की नाल भी निकल गई। घोड़ा लड़खड़ाने लगा। राजा ने ध्यान नहीं दिया, सोचा कि जब जीत भाग्य में है तो किस बात की चिंता। कुछ ही देर बाद घोड़ा लड़खड़ाकर गिर गया। राजा दुश्मन के हार पड़ गया और उसकी हार हो गई। युद्ध के निर्णय के बाद महात्मा भी वहां आ गए। दोनों ही राजाओं को ये जानने की जिज्ञासा थी कि आखिर भाग्य का लिखा बदल कैसे गया।
उन्होंने महात्मा से पूछा। महात्मा ने मुस्कुरा कर उत्तर दिया, राजन, भाग्य में लिखा नहीं बदला, वो अपनी जगह बिल्कुल सही है, तुम लोग बदल गए। उसने जीतने वाले राजा की तरफ इशारा किया और कहा, अब आपको ही देखो, संभावित हार को सुनकर आपने दिन रात एक कर दिए, सब कुछ भूल कर हर बात की तैयारी की, जबकि पहले आपकी योजना सेनापति के बल पर युद्ध लड़ने की थी। और महात्मा ने दूसरे राजन की तरफ हाथ उठाकर कहा, आपने तो युद्ध से पहले ही जश्न मना लिया था, आपने तो अपने घोड़े की नाल तक का ख्याल नहीं रखा और इतनी बड़ी सेना को आप कैसे संभाल पाएंगे। हुआ वही जो होना लिखा था, भाग्य नहीं बदला, किंतु जिसके भाग्य में जो लिखा था उसने ही अपना व्यक्तित्व बदल लिया, फिर बेचारा भाग्य क्या करता। तो दोस्तों, ये थी कहानी कर्म और भाग्य की। भाग्य लोहे की तरह वही खींच कर लाता है जहाँ कर्म का चुंबक हो। हम भाग्य के आदि नहीं हैं, हम स्वयं भाग्य के निर्माता हैं। जो भी कर्म हमने किए वो संचित कर्म फल ही भाग्य है। कुछ परिस्थितियों पर हमारा वश नहीं चलता। किसी अच्छे घर में पैदा हो जाना ये हमारे वश की बात नहीं है। हम टूट कर बिखर सकते हैं, लेकिन टूट कर संवर भी सकते हैं। तो दोस्तों, हमें अच्छे कर्म करने चाहिए। हमें हमेशा अपना जीवन कर्म प्रधान रखना चाहिए, बाकी हमें फल तो अच्छा मिल ही जाएगा। तो दोस्तों, आपको कैसी लगी हमारी ये कहानी? हम इसी तरह की और कहानियां आपके लिए लाते रहेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। देखते रहें Chamatkari Totke.